बिहार में छठ पर्व पर मौसम में उतार चढ़ाव देखा गया है। mausam vibhag के अनुमान के मुताबिक नवंबर में न्यूनतम तापमान 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच होगा। राजधानी पटना में आज का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस का अनुमान है। बिहार का मौसम का मिजाज छठ पर्व की शुरुआत के साथ बदल गया। राजधानी पटना समेत कई जगहों के तापमान में उतार चढ़ाव देखा गया। बीते दिन सबसे ज्यादा तापमान राज्य के किशनगंज में रहा। गुरुवार को किशनगंज का तापमान चौंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं सबसे कम तापमान औरंगाबाद का रहा। औरंगाबाद का तापमान 28.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। mausam vibhag के मुताबिक नवंबर को बिहार के कई जिलों का न्यूनतम तापमान 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। बिहार का मौसम शुष्क रहने का अनुमान। पटना मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जारी अलर्ट के मुताबिक आज राज्य का मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। सुबह के समय धुंध छाई रहेगी। mausam vibhag के पूर्वानुमान के मुताबिक छठ पर्व के दौरान राज्य में कहीं बारिश नहीं होगी। 21 नवंबर तक राज्य के मौसम में फिलहाल बदलाव होने की संभावना नहीं है। आज का पटना का न्यूनतम तापमान 18 डिग्री रहने का अनुमान। mausam vibhag के मुताबिक आज राजधानी पटना में अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। बीते दिन राज्य की 10 जगहों का तापमान शून्य से 6 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट देखी गई। मोतिहारी में तापमान गिरकर 31.4 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। इसी तरह दरभंगा का तापमान 31 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि समस्तीपुर जिले के पूसा का तापमान 30.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। खगड़िया का 31.1 डिग्री सेल्सियस, शेखपुरा का तापमान 30.4 डिग्री सेल्सियस, नवादा का 30 डिग्री सेल्सियस, गया का 29 डिग्री सेल्सियस और औरंगाबाद का 28.8 डिग्री सेल्सियस, डेहरी का तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और, और कैमूर का 28.9 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा।